हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि Airtel payment bank का transaction history कैसे चेक करते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको एयरटेल thanks application को ओपन कर लेना होगा। ओपन करके जिस नंबर से आपका Airtel payment bank खुला हुआ है वो नंबर आप लॉगिन कर लीजिए। यहाँ पर देख सकते हैं मैं ऑलरेडी लॉगिन कर रखा हूँ। ऊपर में देखिए इस आइकन पे क्लिक करना है, लोगो का आइकन दिखेगा, इस पर क्लिक कर लीजिए। क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, नाम सारा कुछ दिख जाएगा। अब यहाँ पर करना क्या है कि सेटिंग पर क्लिक करना है। देखिए सेटिंग पर क्लिक कर लीजिए, सेटिंग पर क्लिक कीजिए। सेटिंग पर क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई दे रहा है गाइस। यहाँ पर देख सकते हैं पेमेंट सेटिंग का ऑप्शन दिख रहा है। Payment setting, banking, auto pay, यहाँ पर तीन ऑप्शन दिख रहा है ऊपर में। तो सिंपली आपको बैंकिंग पर क्लिक करना है। बैंकिंग पर क्लिक कर लीजिए। बैंकिंग पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए transaction history का ऑप्शन दिख रहा है। transaction history पर क्लिक कर लीजिए। transaction history पर क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पर देख सकते हैं UPI, saving account, utilities, recharge bill. तो आपको किस चीज़ का transaction history check करना है, तो हमने स्टार्टिंग में ही बताया है कि Airtel payment bank का transaction history check करके बताएंगे। तो देखिए यहाँ पर सेविंग अकाउंट एंड वॉलेट है, इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर UPI pin fill करेंगे। अब यहाँ पर देख सकते हैं transaction history, जो कि मेरा transaction history यहाँ पे कोई transaction हमने नहीं किया है 16 नवंबर से 16 दिसंबर के बीच में, यानी एक महीना के बीच में हमने कोई transaction नहीं किया है, इसलिए यहाँ पर नहीं दिख रहा है। तो इस प्रकार से आप अपना Airtel payment bank का transaction history काफ़ी आसानी से चेक कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। Thank you.